हेलो फ्रेंट्स आज हम 2017 तचेस ये कोरियन मिस्ट्री धिलर मुए एक्स्प्रेंट करने वाले है इस मूवी में एक बुड़े लाइनलाड के बिल्डिंग से एक लड़की गायब हो जाती है इसी शहर में एक सिरियल किलर भी है तो इस लड़की को बचाने के लिए ओल्ड डिटेक्टिव के साथ मिलकर ये सिरियल किलर की हंड पर जाते है बहुत इंटर्स्टिंग है मुवी है तो चले इसका इस्प्रेंशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम दीखता है कि सिरियल किलर एक बुड़े आत्मी को मार देता है यहाँ पर वो इस तरह से सब चीज़े रखता है कि लोगों को लग है कि इसकी नैचरल डेत हुई है इसके बाद हम अमारे मेन क्यारेक्टर दियूक को देखते है यह एक बुड़ा लैंडलोर्ड है यह अकेला ही रहता है इसे डाइविडिस भी है और लोगों के साथ वो अच्छे से बरता हो नहीं करता किसी से भी अच्छी बात हो कर ले ऐसे हो ही नहीं सकता इसके आसपास के लोग कोई भी इसके खिलाफ नहीं चाते पूरे सिटी में इसके बहुत सारी प्रॉपर्टीज है जिसको रेंड करता है इसके बाद हम देखते है कि डेवट अपने एक टेनन के पास आया है यह भी एक बुड़ा ही आदमी होता है जिसका नाम होता है चाओ जाओ ने 2-3 महीनों से रेंड पे नहीं किया होताँ तो देवग उसे अब माँग रहा होताँ जाओ कहता है कि मैं काम नहीं कर पा रहा हूँ वो जबरा बिमार है इसलिए ओ दे नहीं पा रहा देवग कहता है कि कुछ भी करो पर मुझे रेंड मिल जाना चाहिए इतनी सिंपती आ रही है तो तुम क्यों नहीं देती है इसके बाद देवक वहाँ से चला जाता है वह आगे सिटी में आता है तो ब्रीज के पास पुलिस को डेट बॉड़ी मिली हुई होती है वहाँ बहुत सारे लोग होते है और देवक ये देखने के लिए जाता है यहाँ करती है और उसे लटगी दिखती है यह भी उसके बील्डिंग में रहती है यह उससे विलिंड मांगता है यह हमारे में कैरक्ट्र है और इसका नाम होता है सुं कभी भी करका दिए और दिल की बहुत ही अच्छी होती है उसके कोवरگर जो जरह भुड़ी होती है तो उसे रेस्ट मिल सके इसके लिए उसका काम भी हो कर डालती है इसके बाद हम देखते हैं कि सीटी में और एक बुड़े आदमी की डेथ हो चुकी है नेकसिन में देवक सिटी में एक शॉप पर आता है ये भी शॉप वही ओन करता है और इसने मीन को रेंड पर दिया है देवक मीन को पसंद करता है तो उससे बहुत ही अच्छे से बात करता है मीन उसे वेलकम करती है और उससे सैंडविच भी ओफर करती है यह बुड़ा है तो यह सैंवेच खाने से उसे तकलिफ होती है पर फिर भी यह सैंवेच वो ले लेता है यहाँ पर हम देखते हैं कि एक बुड़ा हाद में आता है उसके साथ उसकी वाइफ होती है जो विलचेर में है ये देखकर मीन देवक से कहती है कि कितनी fortunate है, इसका पती इसका कितने सालों से खायाल रख रहा है, इनकी जोड़ी बहुत ही romantic है, देवक कहता है कि उसकी life कितनी खराब है, उसे उसका ध्यान रखना पड़ता है, देवक कितना भी control कर ले, पर उस जिस तरीके से है, उसी तरीक मिलने किलिए आता है, वो देखता है, तो चौ बहुत सारा खाना उसने लाया होता है, चौ रूम में आता है, तो उसके हाद में beer वेगरा होती है, देवक कहता है, कि मैरे rent बेनी करते, और अब तुम मजे कर रहे हो, पार्टी कर रहे हो, चाओ कहता है, कि मेरा पूराना फ्र हैंडल किया था और यह पैटर्न में आप हो रहा है पहले तीन ओल मैन मरेंगे और इसके बाद लड़किया मरने वाली है चाओ कहता है कि हम सब बुड़े हम नहीं करता और वहांसे चला जाता है इसी बिल्डी में सु भी रहती है सु अपनी फ्रेन के साथ बात करी होती है उसके पास के मद dissertation उसके पैसे अंन तुम एसा मत किया करो तुम सारे पैसे अगर तुम्हारी मदर को दे दोगी तो तुम्हें क्या रहेगा यह सब देवक भार से जाते जाते सुनता है रात में हम देखते कि चाओ का मर्डर हो जाता है सुबा फिर से देवक को सू दिखती है उसे कहता है तुम हमेशा तुम्हार किलर ने बनाय हुआ होता है थोड़ी देर में चाओ के साथ काम करने वाली कोवर कर भी वहाँ आ जाती है जब पुलिस इंवेस्टिकेशन होती है तो यह दोनों कहती है कि चाओ को हमेशा देवक प्रिशराइज करता रहता था इसी वज़े से चाओ ने सुसाइड कर ली होगी यह बाते सब लोग सुन रहे होते है चाओ को ही सब लोग अब ब्रेम करने लग जाते है देवक हमेशा जिसमें इसमें खाना खाता है वहाँ जब वो जाता है तब उसे खाना देने से मना कर देते है सब देवक पर बहुत ही गुस्सा है वो मीन के रेस्टोराण में भी आता वो घर खाली कर देने वाली है, देवक से deposit लेकर वो चली जाएगी, देवक को लगता है कि चाओने सुजाइट कर ली है, तो यह भी उसे ही दोज दे रही है, यह उससे पूछ लेता है, शुकेति है, यह मुझे पता है कि तुम हारी वज़े से ऐसा नहीं हुआ है, हम सब को प तुम रव बोलते हो पर तुम दिल के साफ हो कोई रेड ने देबाया इसी वज़े से किसी को भी तुमने घर से बाहर आज तक नहीं निकाला है इसका घर छोड़ने का रीजन अलग है यह वो देवक को समझाती है यह देवक पर बिलीव करती है देवक जाओने ऐसा क्यों क्यो का है देवक उसे सब कुछ समझाता है यह जो आदमी है यह हमारा और एक मेन क्यारेक्टर है इसका नाम होता है पार्क चाओ बात कर रहा था कि उसे मिलने के लिए उसका फ्रेंड आने वाला है यह वही उसका फ्रेंड है पाक भी डिरिक्टिव ही था पाक को जब मालुम होत तो उसके roommate का murder हो चुका होता है यह बहुत ही डर जाती है और पुलिस को call लगा रहे होती है पर तभी हमें दिखता है कि उसके पीछे serial killer है यह बाहर जाने के लिए बहुत ही स्ट्रगल करती है पर यह killer उसे बेहोश कर देता है देवका रूम सूख के रूम के नीचे ही है उसे दिखता है अब रात में भी तुम लोग को परिषान कर रहे हो यह वहाँ से उसे निकल जाने के लिए कि लिए कहते है देवक भी चला जाता है निगस दिन देवक जब मिन से मिलने के लिए जाता है तो वहा डिरेक्ट्टिव पार्क होता है देवक उससे बात नहीं करने हो पर पार्क उसके डेवल पर आकर बेट जाता है वो कहता है कि जिस तरह से 30 साल पहले मर्डर हो रहे थे उसी तरीके के मर्डर ये हो रहे है अब इस पैटन में एक लड़की मरने वाली है जिसके लॉंग हेर सुंगे द्योग को सूख ही आद आती है और वहाँ से चला जाता है जब वो फेर से सू के रूम में चेक करने के लिए जा रहा होता है तो वहाँ एक लड़का होता है जो जबरदसी अंदर गुसरा होता है द्योग जब इसे स्पाट कर लेता है तो वहाँ से भागने लग जाता है द्योग भी अपनी स्कुटी पर उसका पीछा करता है इसके बहुत मारता है तब इस लड़के से पुछता है कि तुम भाहा कर क्या रहे थे यह लड़का कहता है यह सू की फ्रेंड मेरी गर्ल्ट्रेंड है वो एक दो दूनों से मेरे फोन नहीं उठा रही यह इसके लिए वरीड था इसलिए घर में घुश रहा था अब देवक और पार पुलीच को कॉल लगा रहा रहा होता है पर पार्क उसे कहता है कि Siu अव्य भी जिनदा है पर अगर हमने पुलीच को एनवाल किया तो सेरियल किलर जल्दी ही ऊसे मार देगा पाक कहता है कि हम दोनों को मिलकर अब उसे डु़ड़ना चाहिए दिवक बहुत सालों से इस शह के नाम होते है राद में पार्क और देवक जब डिनर करते है तो देवक कहता है कि अगर मैंने उसे देखा होता तो मैं अभी उसे मार डालता पार्क अपनी पिछली स्टोरी सुनाता है जब 30 साल पहले इस केस को कर रहा था तब उसने स्रियल गिलर को देखा था वो कहता है कि गाड़ी में चाओ और उसका बॉस था बॉस जब इस किलर का पीछा करने लगнул गया तो है जहाओ के डैरी के सब सस्पेक्ट को इन्वेस्टेशन करने केंए, देवक और पार्क अब घुमते हैं दोनों जब मिन् के ये रेस्टोरणन में होते हैं तब पारक देवक से कहता है कि मिन्को भी इस सीरियल खिलर ने पकड़ा था वो उसे मारने वाला था पर मिन्न वहाँ से भाग गई थी पारक कहता है कि इस बारे में बात करना उसके लिए hard हो सकता है फिर भी पारक उससे बात करना जाता है परदयोग उसे वहां से उठा कर बाहर लेकर आता है यह जब बाहर आते हैं तब डॉक्टर्स का कैम चल रहा होता है यहाँ पर एक बुड़ा डॉक्टर अपनी वाइब जो फिलचेर में है उसे लेकर यहाँ वॉलेंडियर करता है जब पार्क इसे देखता है तो यह कहता है कि बहुत इसस्पीशेस है सीरियल किलर हमेशा इसी तरीके से वॉलेंडियर करते है इसे दूर से ही देखता है पर इसे लगता है कि यही सिरियल किलर हो सकता है इसके आखे चेक करते हैं और कहता है कि मैं आखों में आग डाल कर देखो तभी इस डॉक्टर की वाइब टॉयलेट कर देती है इसके आप कबड़े वेगरा डॉक्टर को ही चेंज करने पड़ेंगे तो उसकी वाइफ को लेकर वहाँ से चला जाता है सू अभी भी जिन्दा है और किड्नापर ने उसे एक बेस्मेंट में बान कर रखा है सू को उसने कुछ आईवीज भी लगाई है कुछ टीटमेंट सूपर चल रही है पाक का शाख 100% इसी डॉक्टर पर है यह देव को कहता है कि मैं डॉक्टर को फॉलो करूंगा और तुम उसके घर में कुछ जाना देव क लॉक्स में थी होता है तो उसे घर में जाने में कोई प्रॉलम नहीं आती घर में जाकर डॉक्टर की वाइफ को देखता है चिलनाने की कोशिश करती है पर यह पूरी पैरलाइस्ट होती है यह कुछ भी बोल नहीं सकती घर जानते हुए बैक्यार्ड में एक शेड देखता है शेड को खोलने की कोशिश करता है पर इसमें Advanced Lock होता है पाक डॉक्टर का पीछा कर रहा है पर डॉक्टर अब घर जाने के लिए Ready हो जाता है पाक देख को कॉल लगाता है पर इक कॉल नहीं लगता पाक डॉक्टर का पीछा कर ही रहा होता है पर पहले उसने जो इस लड़की को मारा था उस लड़के ने पूरी अब उसकी ग्याइंग लाई है वो पारकोव मारने वाला है पारक सब लड़कों से लड़ता है पर लास्ट में ये लड़का पारक के पेड में चाको गुसा देता है देवक डॉक्टर के घर पर दोर खोलने कोशिश कर रहा है पर एक कर नहीं पा रहा हुता तभी डॉक्टर वहाँ जाता है ये उसे पुछता है कि तुम हो कौन देवक कहता है कि मैं सो को ढून रहा हूँ डॉक्टर उसे निकल जाने के लिखेता है देवक को सख जाता है कि ये पुलिस को क्यों नहीं बुला रहा उसे ये भी पुछता है कि इस शेड में क्या है डॉक्टर और दियोग दोना लड़ाई करने लग जाते है तभी वहाँ पार्क भी आ जाता है ये इंजोर्ड है पर इसने अब गन लाई हुई है ये डॉक्टर को एक जगा बेटने की लिखेता है दियोग जब अंदर जाता है तो वहाँ OPM की बाग होती है याने कि ड्रक्स के पोधे होते है डॉक्टर अपनी सफाय में कहता है कि प्लीज इसे पुलिस को मत पता न मैं मेरी वाइफ के लिए इससे बुगाता हूँ वो पैरलाइस्ट है तो उसे हेल्प की ज़रूरत है उसे में ड्रक्स देता हूँ तो उसे जरा रिलाक्स मेसूस होता है इस्टिकली अज़ अमेडिसीन ही में यूज करता हूँ पाक को अभी भी बिलिव नहीं हो रहा यहाब पाक एक मास्क देखता है यह डॉक्टर को मास्क पहनने के लिए कहता है डॉक्टर मास्क पहनने के बाद इसे 100% कन्फरम हो जाता है कि यही सिरियल किलर है यह अब अपनी गन से डॉक्टर को मारने वाला होता है पर देख उसे रोक लेता है देख को जड़कता है और गोली जलाता है पर एक खिलोनों की गन होती है डॉक्टर कहता है कि यह क्या है देवक पार्क के पॉकेट चेक करता है पार्क के लॉकेट में लिखा होता है कि यह अल्जाहिमर का पेशन्ट है पुराना डिरिक्टिव है पर इसे भूलने की विमारी है तो इस पर कोई भी बिलियू नहीं कर सकता देवक अब हॉस्पिटल को कॉल करता है और पार के सन को भी कॉल लगाता है पाक को हॉस्पिटल में लेकर जाते अब देवक से डॉक्टर बात करता है वो कहता है किलबे इस किसी को भी इसके बारे में पता ना मत देवक भी कहता है कि किसी को भी पता नहीं चलेगा और वहाँ से चला चाता है चाव ने पाक को कहा था कि और एक बुड़ा आदमी है जिसको जर्च में धुड़नी पा रहा है देवक उसका पता निकालता है और उससे धुड़नी के लिए जाता है उसकी घर पर उसकी dead body उसी मिलती है इस जगा पर देवक देता है कि old man का dog भी मर चुका है इस dog के मुँँ में एक कपड़ा होता है देवक अपनी ही building में एक आदमी के lock बदल रहा था तभी उसने उसकी pen देखी थी यह 40 हुई थी और उसी band का कपड़ा इस dog के मुँँ में है यानि कि वही आदमी serial killer है यह जब देवक देख रहा होता है तभी और एक police officer investigation करते करते यहाँ आ जाता है देवक यहाँ से भाग जाता है पर police officer को पता है कि यह देवक ही था देवक अपनी building में killer के घर पर पहुँचाता है यहाँ जाकर सब और लोगों की तस्विरे इसे मिलती है पुलिस भी पीचा करते करते यहाँ आ चुका है देवक नहीं murder किये है ऐसा उसे लगता है और देवक को handcuff करता है देवक उस पर चिरता है पुलिस को समझाता है कि अगर दूसरे पुलिस को तुने पता दिया तो सूख खत्रे में आ सकती है हमें उसके killer को ढूणना है दूसरे पुलिस को ना पताते हुए ही अब वो इस रेलवे की हा आ जाते है देवक को गाड़ी में बैटने के लिए केक कर यह पुलिस आगे चला जाता है देवक गाड़ी में नहीं बैटता और खुद धूणने लग जाता है यह आपर उसे वा आदमी मिल जाता है देवक पन्ना लेकर उससे कहता है कि इनोसन मत बनो मुझे पता है कि तुमने इस सब लोगों को मारा है एक किलर देवक को मारने लग जाता है पुलिस वहा आता है पर पुलिस और इसकी भी फाइट होती है एक किलर आगे निकल जाता है पुलिस बेहोश होता है पर देवक किलर के पीछे भागता है किलर रस्ते से जाही रहा होता है तभी एक गाड़ी उसे उडाक कर निकल जाती है देवक इस किलर के पास पोचता है यह मर रहा होता है तो मरते मरते देवक को बता कर जाता है कि और एक किलर है जिसने यह सब किया है नेक्स दिन देवक पुलिस को बताने कोशिश करता है कि और एक serial killer है पर अब serial killer मर चुका है और पुलिस को बहुत ही complicated लगता है तो इस idea को drop कर देते हैं हमें पता है कि मेन पर serial killer ने हमला किया था देवक जब उसके पास जाता है तो उसे कहता है कि मुझे प्लीज उस हमले के बारे में पताओ वो उसे killer को पकड़ने में help कर सकती है मेन भी uncomfortable होती है पर बात करने के लिए राज ही हो जाती है यह कहती है कि जब उसने मुझे पकड़ा था तो मैं उसे देख नहीं पाई पर उसका strong smell मुझे आ रहा था उसके हाथ भी मुझे अजीब लगे जैसे उसकी छे उंगलिया हो अब देवक यहां से चला जाता है यह पार्क से मिलने के लिए hospital में आता है पार्क को ज़ादा कुछ याद नहीं है तो देवक प्रिटेंड करता है कि उसका friend चाओ है जाते जाते हो देखता है कि पार्क के रूम में full है और यही full उसने डॉक्टर के पास देखे यहां डॉक्टर पर उसे शक जाने लग जाता है पार्क अभे भी कहे रहा होता है कि डॉक्टर ही था जिसने यह सब मर्डर की थे अब देवक डॉक्टर के पास पहुच जाता है तो डॉक्टर को कहता है कि मुझे चेक अप करवाना है डॉक्टर उसकी पर्स जब चेक कर रहा होता है तो देवक देखता है कि इसकी छे उंगलिया तो नहीं है पर इसकी उंगलियों पर एक मार्क है यानि कि डॉक्टर ने उसकी एक उंगली काट ली होगी डॉक्टर को एक अंफरंट कहता है डॉक्टर कहता है कि मुझे लगता है कि आप तुम जादा जीने नहीं वाले यानि कि दॉक्टर ही deal serial killer था दॉक्टर देयोक को बहुत मारता है उसके shed में जहाँ वो ड्रक्ज उगाता है उसमें और एक रूम होती है यहाँ पर सू भी है तो दॉक्टर सू के पास ही देयोक को रखता है सू कुछ भी बोल नहीं पा रही मैंने जब सूप को देखा तो सूप भी मेरी वाइफ की तरह ही दिखती है अब मैं इसके साथ रहूँगा मैं इसे लेने के लिए इसके घर पर गया था पर इसकी फ्रेंड वहा के तो मैं इसके फ्रेंड को भी मार दिया हमने रेलवे में काम करने वाला सिरियल किलर देखा है यह सिरियल किलर और लोगों को मार रहा था डॉक्टर ने जिस तरीके से 30 साल पहले लोगों को मारा था यही पैटर्न वो फॉलो कर रहा था यह सिरियल किलर चाओ को मारने के लिए गया था तब ही डॉक्टर को इसने spot किया था जब द्योग और पूलिस इस serial killer को पकड़ने के लिए गए तो ये डॉक्टर ही था जिसने उसकी काड़ी से serial killer को उड़ाया था डॉक्टर अपनी वाइफ को भी हाली कराता है वो अपनी वाइफ को मारने ही वाला होता है तब ही पार्क वहाँ पहुच जाता है अब पार्क के पास real gun होती है डॉक्टर बिलिव नहीं करता कि पार्क के पास real gun है इस gun से पार्क डॉक्टर का कान उड़ा देता है इस रूम में डॉक्टर के पास acid है यह acid इन दोनों पर वो भेखता है पाक डॉक्टर पर जफ़क पड़ता है वो देव को कहता है कि सूख को लेकर तुम यहाँ से चली जाओ पाक और डॉक्टर दोनों फाइट करते डॉक्टर कहता है कि उस दिन यानि कि 30 साल पहले तो तुम कुछ भी कर नहीं पाये थे पाक के बॉस को डॉक्टर ने मार दिया था पर उस ताइम अगर पाक जाता तो सिरियल किलोर को मार सकता था पर वो डर गया था यही चीज़ों से खाती थी और इसी वज़े से अब को जो भूलना जाता था यही रीजन था उसे अलजाइमर होने के लिए अब यह दोनों इस दूसरे को बहुत मारते है डॉक्टर पाक पर गोली चला देता है पाक वही गिर जाता है और डॉक्टर अब देवक के पीछे लग जाता है देवक एक कंस्ट्रक्शन साइट पर जाकर सू को छुपा देता है यहाँ पर यह दोनों बहुत fight करते है और डॉक्टर अब देवग को मारने वाला होता है पर पार्क वहाँ पोच जाता है यह injured है फिर भी डॉक्टर को बहुत मारता है डॉक्टर अब बहोश हो जाता है पार्क उसे जान से मारने वाला होता है पर देवग उसे रोक लेता है वो कहता है कि हमें इसे पुलिस में देना चाहिए हम अगर इसे मारेंगे तो हमें और उसमें कोई भी फरक नहीं रहेगा अगर थोड़े दिन में हम देखते हैं कि डॉक्टर जेल में है पाक 30 साल पहले कुछ करने पाया था पर वो अब खुश है उसने सही से बदलाब ले लिया है डेव भी बहुत इंजोरड हो चुका था तो हस्पिटल में है उसे देखने के लिए मिन और सू दोनों आई हुई है यह हमेशा से अकेला ही था पर अब इसे हेल्प करने के लिए सू और मिन यह दोनों है यही मूवी एंड हो जाती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगाओगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी इस तरह की मूवीज लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब कर दीजेए और बेल नुटिफेशन आइकोन दबना में मत भूलिए हम फिर से मिलेंगे और एक नई मूवी की साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आपने आपका ख्याल रखिये